नमस्कार, आप देख रहे हैं News Nation और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का आगाज 10 दिसंबर यानी कि रविवार से होने जा रहा है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेली गई थी, जिसमें सूर्य कुमार यादव ने टीम इंडिया की कप्तानी की थी। टीम इंडिया उस सीरीज को चार एक से जीतने में कामयाब रही थी और अब भारतीय टीम पहुंच चुकी है साउथ अफ्रीका, जहां पर उसे तीन टी ट्वेंटी I matches, तीन वनडे मैचेस और दो टेस्ट मैचेस खेलने होंगे। टीम इंडिया के कप्तान टी ट्वेंटी I series के लिए अभी भी सूर्य कुमार यादव ही हैं। पहला टी ट्वेंटी I मुकाबला दस दिसंबर को खेला जाएगा डरबन में, जहां पर यह मुकाबला भारतीय समय अनुसार अगर बात करें तो शाम साढ़े सात बजे शुरू हो जाएगा। डरबन की पिच का मिजाज क्या है, क्या बल्लेबाजों की मदद करेगी, गेंदबाजों की मदद करेगी, स्पिनर्स और पेसर्स किसके लिए ज्यादा मदद रहने वाली है, इस वीडियो में बात करेंगे Pitch Report की। उसके बाद बात करेंगे दोनों टीमों की संभावित Playing 11 क्या हो सकती है। अब टीम इंडिया में पिछली सीरीज के मुकाबले कुछ चेंजेस यहां पर किए गए हैं, अब ये चेंजेस क्या हैं वो भी आपको बताएंगे और Playing 11 किस तरीके की हो सकती है दोनों टीमों की वो जानेंगे संभावित Playing 11 में। उसके बाद बात करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की कि जब जब इंडिया और South Africa T twenty I cricket में आमने सामने हुई हैं तब तब किसका पलड़ा ज्यादा भारी रहा है। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डालेंगे। बात करेंगे उसके बाद वेदर रिपोर्ट की, कहीं बारिश मैच में खलल तो नहीं डाल देगी, मौसम का मिजाज कैसा है जानेंगे वेदर रिपोर्ट में। उसके बाद बात करेंगे दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या हैं और दोनों टीमों की कमजोरियां क्या हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, इस मैच से जुड़ी हर जानकारी आपको इस वीडियो में ही मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक News Nation को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। सबसे पहले जैसा कि मैंने कहा, ये Kingsmead Stadium है डरबन का, जहां पर पहला टी ट्वेंटी I मुकाबला खेला जाएगा। पिच कैसी है, आइए नजर डालते हैं पहली टी ट्वेंटी I match की Pitch Report पर। डरबन के किंग्समीड क्रिकेट स्टेडियम की पिच तेज गेंदबाजों के अनुकूल मानी जाती है। पेसर्स को यहां अच्छा स्विंग मिलता है जिससे वो बल्लेबाजों को मुश्किल में डाल सकते हैं। हालांकि यहां आउटफील्ड काफी तेज है जिससे खूब रन्स भी बन जाते हैं। वहीं इस पिच पर रन बनाना उतना ज्यादा आसान बाद के ओवर्स में होगा नहीं। ऐसे में यहां पर एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे रनों का टोटल जो है वो विनिंग टोटल भी हो सकता है। इस पिच पर पहली पारी का औसत स्कोर जो है वो एक सौ तिरपन रनों का रहा है। वहीं दूसरी पारी में ये औसत स्कोर जो है वो घटकर एक सौ पैंतीस का हो जाता है। डरबन के इस मैदान पर अब तक कुल बाईस टी ट्वेंटी I मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से ग्यारह बार पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीत हासिल की है और लक्ष्य का पीछा करने वाली टीम ने नौ मुकाबलों में जीत दर्ज की है। इस पिच पर कप्तान टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला कर सकता है। अब काफी समय से हम इंडिया में ही क्रिकेट देख रहे थे, पहले वर्ल्ड कप हुआ और उसके बाद इंडिया ऑस्ट्रेलिया की सीरीज हुई जिसमें ड्यू एक बहुत बड़ा फैक्टर होता था, लेकिन यहां पर ड्यू उतना ज्यादा कंसर्न होगा नहीं। आगे वेदर रिपोर्ट में आपको बताएंगे कि कितनी ड्यू हो सकती है, बारिश की क्या आशंका है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन यहां पर एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे रनों का स्कोर जो है वो अच्छा स्कोर आपको लग सकता है कि उस पर आप टीम को जीतते हुए देख पाएं।
अब अगर बात करें यहां पर दोनों टीमों के, क्योंकि चेंजेस भी हुए हैं टीमों में और उसके बाद प्लेइंग 11 किस तरीके से होगी, आइए नजर डालते हैं इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका पहले टी ट्वेंटी I match की संभावित प्लेइंग 11 पर। सबसे पहले भारत की बात करें तो यशस्वी जायसवाल ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद यहां पर जो दूसरा पार्टनर होगा उस पर पेच फंसता हुआ नजर आ सकता है। शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ दोनों ही दावेदार माने जा रहे हैं। ऋतुराज गायकवाड़ ने पूरी ऑस्ट्रेलिया की सीरीज खेली जिसमें शुभमन गिल आराम कर रहे थे। अब यहां पर शुभमन गिल की वापसी हो चुकी है तो हो सकता है शुभमन गिल आपको खेलते हुए नजर आए, ऋतुराज गायकवाड़ को बाहर बैठना पड़ सकता है। उसके बाद श्रेयस अय्यर नंबर तीन पर खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। सूर्य कुमार यादव इस टीम के कप्तान हैं। ईशान किशन बतौर विकेट कीपर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद रिंकू सिंह द फिनिशर जिनको हम कहते हैं वो आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। रविंद्र जडेजा, अब यहां पर कुलदीप यादव और रवि बिश्नोई दोनों ही स्क्वाड का हिस्सा हैं। कुलदीप यादव और रवि बिश्नोई में से कोई एक ही आपको खेलता हुआ नजर आएगा। तेज गेंदबाजों की बात करें तो यहां पर तेज गेंदबाजों को मदद मिलती है तो तीन पेसर्स आपको खेलते हुए दिखाई देंगे ही। अर्शदीप सिंह, मुकेश कुमार और उसके अलावा मोहम्मद सिराज आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बात अगर साउथ अफ्रीका की करें तो रीजा हेंड्रिक्स और ट्रिस्टन स्टब्स आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद एडन मार्करम इस टीम के कप्तान हैं, वर्ल्ड कप में वो आपको खेलते हुए दिखाई दिए थे। डेविड मिलर आपको खेलते हुए दिखाई दिए थे, हेनरिक क्लासेन, उसके बाद डोनोवन फरेरा आपको नजर आएंगे। मार्को येंसन इस टीम के एक बेहतरीन पेसर हैं, साथ ही बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते हैं। उसके अलावा गेराल्ड कॉटजे हैं, केशव महाराज, लुंगी एंगिडी और नंद्रे बर्गर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये तो बात हो गई दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 के बारे में। पिच के बारे में हम बात कर चुके हैं। अब अगर नजर डालें हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर तो यहां पर आप देखेंगे कि इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच अब तक कुल 24 टी ट्वेंटी I मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से 13 मुकाबले भारत ने जीते हैं, 10 मुकाबलों में साउथ अफ्रीका की जीत हुई है और एक मुकाबले का कोई भी नतीजा नहीं निकल पाया था। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में थोड़ी आगे टीम इंडिया आपको जरूर नजर आ रही होगी, लेकिन अब इंडिया साउथ अफ्रीका में जाकर खेलने वाली है, इसलिए कमजोर आंकना बहुत ज्यादा भारी पड़ सकता है इंडिया को। तो यहां पर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स कुछ इस तरीके के हैं। बात अगर करें यहां पर वेदर की तो मौसम जो है वो दगा दे सकता है। 70 से 80 फीसदी बारिश की आशंका जताई जा रही है। जो अधिकतम तापमान है वो 22 डिग्री के आसपास रहेगा, जो कि शाम को घटकर 20 डिग्री हो जाएगा, लेकिन 60, 70, 80 फीसदी बारिश की आशंका है। तो ऐसे में बारिश की वजह से कुछ ओवर्स में कमी भी हो सकती है। मैच कुछ देर के लिए आपको रुकता हुआ भी दिखाई दे सकता है। जो दर्शक वहां देखने पहुंचेंगे उनके लिए ये थोड़ी सी बैड न्यूज आपको जरूर नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। चलिए पिच की बात हो चुकी है, बात संभावित प्लेइंग 11 की हमने कर ली है, हमने बात की है यहाँ पर आ, वेदर कैसा होगा और हमने बताया आपको हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब अगर बात करें दोनों टीमों के मजबूत पक्ष और कमजोर कड़ियां क्या हैं, तो सबसे पहले भारत की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको यशस्वी जायसवाल एक शानदार लय में नजर आएंगे, शुरुआत अच्छी देते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। यशस्वी जायसवाल से काफी ज्यादा उम्मीदें रहने वाली हैं। दूसरे नंबर पर कंफ्यूजन है, शुभमन गिल या फिर ऋतुराज गायकवाड़, मेरे हिसाब से शुभमन गिल ही खेलते हुए नजर आएंगे क्योंकि पहले ओपनिंग की पसंद शुभमन गिल ही रहने वाले हैं। उसके बाद हो सकता है ऋतुराज गायकवाड़ आपको बाहर बैठते हुए दिखाई दे। नंबर तीन पर श्रेयस अय्यर, इनकी फॉर्म भी अच्छी खासी है। इन्होंने भी लास्ट का जो टी ट्वेंटी I मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हुआ था उसमें अर्धशतक लगाया था, टीम को अच्छे टोटल तक पहुंचाया था और टीम इंडिया उस मुकाबले को जीत भी गई थी लो स्कोर को डिफेंड करते हुए। श्रेयस अय्यर कमाल की फॉर्म में है। सूर्य कुमार यादव, इनसे उम्मीदें ज़्यादा होती हैं, लेकिन पहली पारी में इनका बल्ला चल जाता है, दूसरी पारी में शायद प्रेशर है, कप्तानी का प्रेशर है या क्या प्रेशर है, लेकिन दूसरी पारी में सूर्य कुमार यादव के बल्ले से कुछ जो आंकड़े हैं वो उतने अच्छे रहे नहीं हैं, बल्लेबाजी थोड़ी सी कमज़ोर हो जाती है। उसके बाद रिंकू सिंह दोनों पारियों में फिनिश अच्छा देते हैं, कमाल के छक्के लगाते हैं, फुटवर्क इनका बहुत अच्छा है। Rinku Singh is a win win situation for India. उसके बाद रविंद्र जडेजा की वापसी हो चुकी है, जडेजा एक क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं गेंद के साथ, क्योंकि यहां पर स्पिनर्स को उतनी ज्यादा मदद है नहीं, लेकिन रविंद्र जडेजा टप्पा पकड़कर गेंद करते हैं, लगातार फटाफट से ओवर अपना खत्म कर देते हैं, इसलिए रविंद्र जडेजा का होना जरूरी है। कुलदीप यादव या रवि बिश्नोई दोनों में से कोई भी खेलता है, दोनों ही शानदार फॉर्म में नजर आएंगे आपको। सिराज एक बहुत बड़ा फैक्टर इस पिच पर साबित हो सकते हैं, क्योंकि सिराज जो है वो शानदार फॉर्म में आपको नजर आए थे, एशिया कप में भी, वर्ल्ड कप में भी उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया और ऐसी विकेट सिराज को पसंद आती है जहां पर गेंद शुरुआत में मूव करता है। जो कमजोर कड़ी है वो फिर से मैं मानता हूं अर्शदीप सिंह रहने वाले हैं। एक बार फिर से अर्शदीप सिंह यहां पर डेथ ओवर्स में जब खास तौर पर गेंदबाजी करते हैं, हालांकि दस रन उन्होंने डिफेंड कर दिए थे लास्ट ओवर में, लेकिन फिर भी अर्शदीप सिंह पर यहां पर थोड़ी सी निगाहें जो हैं वो रहने वाली हैं। बात अगर करें यहां पर साउथ अफ्रीका की, तो ट्रिस्टन स्टब्स आपको नजर आ सकते हैं, रीजा हेंड्रिक्स, दोनों ही ओपनर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। रीजा हेंड्रिक्स थोड़ी सी ज्यादा अच्छी स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं, रीजा हेंड्रिक्स से बच के रहने की जरूरत है। ट्रिस्टन स्टब्स आप कह सकते हैं उतना ज्यादा पिछले कुछ समय में क्रिकेट खेले नहीं है, तो यहां पर आपको थोड़ा सा एक कमजोर कड़ी मिल जाती है। उसके बाद Aiden Markram, David Miller, Heinrich Klaasen, Marco Jansen और डोनोवन फरेरा, यहां पर ये सारे जो बल्लेबाज हैं ये ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। तो यहां पर एक बल्लेबाज आप आउट कर देंगे तो ऐसा नहीं है कि आगे आपको थोड़ी सी राहत मिल जाएगी, रन गति कम हो जाएगी। ये टीम जो है वो रन गति कम होने नहीं देगी और ख़ास तौर पर अगर साउथ अफ्रीका पहले बल्लेबाजी करता है तो साउथ अफ्रीका को हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। हमने वर्ल्ड कप में भी कुछ इसी तरीके का सिनेरियो बनता हुआ देखा था। इंडिया अगर टॉस जीतती है तो पहले बल्लेबाजी ले और साउथ अफ्रीका को कम स्कोर पर रोकने की कोशिश करे, लेकिन इंडिया अगर टॉस जीतती है, पहले बल्लेबाजी अगर खुद करती है तो निश्चित तौर पर इंडिया के पास थोड़ी सी एज जरूर रहने वाली है। तो पिच के बारे में हमने बात कर ली, हमने बात की दोनों टीमों की संभावित playing eleven, head to head records, weather की बात की और अंत में हमने बात की दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या हैं और दोनों टीमों की कमजोर कड़ियां क्या हैं। ये सब जानने के बाद आपको क्या लगता है कौन सी टीम ये वाला मुकाबला जीतने वाली है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक News Nation को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए News Nation.